प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
प्रभु का वचन ऐसा है जो चिराग सा जलता है, उस पर कोई चलता है, जीवन उसे मिलता है। उसके नियम को जो माने वो कभी भी ना भटकेंगे। संसार के सब प्राणी उसका ही नाम लेंगे। धरती आकाश दोनों।
आज का संदेश परमेश्वर के दास Nelson Thomas Mumbai से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
यूहन्ना का सुसमाचार उसका चार अध्याय बयालीसवां पद को हम पढ़ेंगे। John's Gospel chapter four verse forty two. हम इस प्रकार पढ़ते हैं, तब वे उस स्त्री से कहने लगे, अब हम तेरे कहने से ही विश्वास नहीं करते, क्योंकि हमने स्वयं सुन लिया है और हम जान गए हैं कि यही सचमुच जगत का उद्धार करता है। प्रभु परमेश्वर की स्तुति हो। हम विचार कर रहे थे प्रभु यीशु मसीह और शमरी स्त्री के बीच में जो बातचीत हुआ और वहां से कई सबक हमने देखा। और इस वचन में हम देखते हैं उसका जो समाप्ति या निष्कर्ष, ये जो वचन के आधार पर हम दो गवाहियों को देख सकते हैं। गवाही मतलब हमारा जो अनुभव की साक्षी। हम यहाँ से समझ सकते हैं कि किस प्रकार एक विश्वासी के जीवन में गवाही बनते हैं और उस गवाही के द्वारा कितना असर होते हैं, उस गवाही से किस प्रकार लोगों पर प्रभाव आ सकता। शमरी स्त्री की गवाही देखते हैं और सुखार नगर के निवासियों के गवाही को देखते हैं। आइए सबसे पहले समरी स्त्री की गवाही की बात को देखेंगे। उस 28 पद और 29 पद को देखते समय हम समझ सकते हैं कि जब उस स्त्री ने इस बात को बराबर समझा, यीशु मसीह स्वयं मसीहा, यीशु मसीह उनका हृदय की गहराई को समझने वाले उद्धार करता है, जीवन की पानी देने वाला है। उसने क्या किया? उसका जो घड़ा, उसका जो बकेट वहीं छोड़ दिया। नगर में जाकर लोगों से कहा, आओ एक मनुष्य को देखो जिसने वो सब कुछ जो मैंने किया मुझे बता दिया, कहीं यही तो मसीह नहीं। अब यहां से दो बातें हम देख सकते हैं। इस समरी स्त्री के जो गवाही, आओ उस मनुष्य को देखो, क्या उस मनुष्य मसीहा नहीं? इसका मतलब पिछले कई सदियों से यहूदी लोग और अन्य लोग उद्धार करते का इंतजार किया, जो उद्धार करते का मसीहा का आगमन का इंतजार में था। इस सामरी स्त्री ने समझा, विश्वास किया। क्यों विश्वास किया? उनका गवाही इतना सरल है, ईमानदारी का है, सीधे है, अपना खुद का अनुभव के आधार पर बताते हैं कि मैंने जो कुछ किया, मेरा रहस्यमय जीवन, रहस्यमय पाप, मेरा अंधकरण का विचार को समझा हुआ एक व्यक्ति, मुझसे कहा हुआ एक व्यक्ति को मैंने देखा, आओ आप देख लीजिएगा, ये तो मसीहा नहीं। उनका अनुभव से जो गवाही को सुनकर हम देखते हैं कि उस नगर के कई लोग यीशु से मिलने को आया। ये वो दूसरी बात, उनका गवाही सीधे है, सरल है, अनुभव का है, और उसके वजह से उनका गवाही एकदम प्रभाव दिया, एकदम लोग आश्चर्यचकित हो गया। उस नगर से बहुत सारे लोग यीशु मसीह से मुलाकात करने को आया। मुझे सुनने वाले प्यारे बहनों, ये बात सही है, परमेश्वर के वचन के अनुसार बहनों की सेवकाई के लिए कई सीमा है। पहली कुरिन्थी ग्यारहवां अध्याय में और पहली तिमोथी दो अध्याय में सब हम पढ़ते हैं, बहनों की सेवकाई का कुछ, कुछ सीमा होता है, रेस्ट्रिक्शंस होता है, लेकिन जरूर आप अपना अनुभव तो बता सकते हैं। आप देख लीजिए, एक स्त्री, समरी स्त्री, उसका नाम भी नहीं दिया है, उस शहर में इतना आदरणीय जीवन भी नहीं बिताया वो। उस स्त्री की गवाही, अनुभव की साक्षी लोगों पर कितना प्रभाव दिया। आपको भी एक जिम्मेदारी है मेरे बहन। पतरस अपनी पत्री में कहते भी हैं, बहनों की जिम्मेदारी खास तौर से घर के अंदर अपना पति के ऊपर, बच्चों के ऊपर आध्यात्मिक प्रभाव देना है। उसके अलावा यहां से देख सकते हैं, आपके पड़ोसी, आपके गांव के लोग, आपके पहचान के लोगों के सामने अपना जीवन का अनुभव दिखा सकते हैं, शब्दों के द्वारा, व्यवहार के द्वारा, कार्यों के द्वारा। हम ऐसे कई प्रभु के दासियों के बारे में पढ़ते हैं, प्रेरित पौलुस की सही कई सहकर्मियों के संबंध में पढ़ते हैं, वे बहनें थे। प्रभु हमें सहायता कर इसका किसका गंभीरता को समझें, हमारी जिम्मेदारी को पूरा करें। और दूसरी एक बात हम देखते हैं कि इन, इन सुखार के लोगों का जो गवाह, अभी समरी स्त्री के शब्द के आधार पर आया हुआ लोग यीशु मसीह को मिला, उनसे बातें किया, उनसे विनती किया कि अब हमारे नगर में आए, वहां रहे, और वो रहा, दो दिन रहा, उनको समझाया, सिखाया। उसके बाद ये लोग बोल रहा है, अब हम तेरे कहने से ही विश्वास नहीं करते, क्योंकि हमने स्वयं सुन लिया है, हम जान के। देखिए, इन लोग समरी स्त्री के गवाही के अनुसार यीशु के पास आया। अब बोल रहा है, हमारा विश्वास का आधार तुम्हारा कथन नहीं, कहना नहीं, हम व्यक्तिगत तौर से यीशु से सुना। हमारा भी जीवन ऐसा होना चाहिए। जरूर हम यीशु मसीह के पास आते हैं, किसी ने सिखाया, हमें समझाया, किसी ने सुनाया सुसमाचार, लेकिन हमारा विश्वास का आधार और कोई इंसान का शब्द नहीं। हमें यीशु मसीह के साथ व्यक्तिगत संबंध होना, परमेश्वर के वचन के आधार पर हमारा विश्वास होना चाहिए, व्यक्तिगत अनुभव हमें चाहिए। और दूसरी बात, वो कितना साफ तरीके से समझा, यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है। प्रभु यीशु मसीह सारे जगत का प्रभु और उद्धार करता है। वो केवल यहूदियों के लिए, केवल एक खास देश निवासियों के लिए, सारे मनुष्य जाति जो पाप में अपराध में मरे हुए हैं, हमेशा के नरक के रास्ते पर है, सारे मनुष्य जाति का उद्धारकर्ता के रूप में केवल एक ही प्रभु है, वो प्रभु यीशु मसीह। प्रभु हमें सहायता करे। दोनों गवाही बहुत महत्वपूर्ण है कि आपका जीवन में इस प्रकार का व्यक्तिगत अनुभव यीशु मसीह से है। आपके अंदर जो गवाही होता है, ये दूसरों तक पहुंचाने के लिए कितना उत्साह है, कितना हृदय के अंदर विचार है। स्त्री अयोग्य होने के बावजूद भी, अनादर की जिंदगी पिछले सालों में बिताया तो भी, परमेश्वर ने उस स्त्री का एकदम सरल छोटे से गवाही को इस्तेमाल किया। आपको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए अपना हर कार्य को छोड़कर भागे हम औरों के सामने, दूसरों के सामने कहें, देखो एक मनुष्य जिसको मैंने देखा है। वो प्रभु इन वचनों से हम सबको सहायता करें। प्रभु के नाम की महिमा हो।